मारा सिमुलतला मोडल है मालूम भा अभी आप लोग देख रहे होंगे केजरिवाल जी का तो हम अपर अधिकारियों के साथ ऐसे संसिक्षन सर्थानों को भी विजिट करेंगे जिनको नफरत परहाना है वो परहावे हमें महवबत परहानी हमारे सिक्षक और पूर देंगे हम ह इस काबिनेट का विस्तार भी हो चुका है बता दे कि टोटल हेकतिस मंत्रीयों को शपत दिलाई गयी जो बहार के राजशेपाल हैं फागु चोहान उन्होंने सभी मंत्रियों को पदर गोपनियता की शपत दिलाई वही अब जो सिक्षा मंत्री हैं चंदर सेखर उन्होंने पदभार ग्रहण करने के बाद प्रिस कॉंफरेंस किया है और सबसे जो खास बात रही वो ये रही कि प्रिस कॉंफरेंस में उन्होंन उन्हें केज्रिवाल मॉडल का जिक्र किया सिक्षा को लेकर दरसल उनका कहना है कि जो दिल्ली में सिक्षा का अस्थर है वो काफी सराहनिये हैं और कोशिस की जाएगी कि बिहार में भी वही मॉडल लागो की जाए इसके लिए उन्होंने अधिकारियों से बातचीत की है और दिल्ली जाकर देखेंगे कि वहां किस तरीके से इस मॉडल पे काम किया जाता है उसके बाद ये कोशिस की जाएगी कि बिहार में भी किज्रिवाल मॉडल पे काम किया जाए और बिहार की जो सिक्षा विवस्ता है उसको और अच्छा बनाया जाए तो देखें किस तरीके से जो मंत्री है चंदर शेखर उन्होंने जिक्र किया है केजरिवाल मॉडल का और क्या कुछ कह रहे हैं अपने बयान में जिस उद्देश के लिए बनाया गया विभाग है या हमारा विभाग है सरकार की जो चिंता है इसको बहतर सिक्षा गुनवत्ता पुर्ण सिक्षा क्पेशे हो और इसके लिए हम लोगों को जहां से भी अनुवफ सेयर करना पड़ेगा मालूमबा हमरा सिमुलतला मोडल है मालूमबा अभी आप लोग देख रहे होंगे केजरिवाल जी का तो हम अपर अधिकारियों के साथ ऐसे संसिक्षन सर्थानों को भी विजिट करेंगे और ये अल्टिमेट ये है कि वर संचालित हो और गुनवत्ता पुर्ण सिक्षा हो किसी के लिए यह आप लोगों को हमने कस्ट दिया यही मैं कहना चाहता हूं आप लों से कोई सब्सक्राइब बिल्कुल मैं अभी देखने जा रहा हूं देकर कि लगता है इस साथ जो दुनिया भर के लोग आ रहे हैं वहाँ देखने के लिए कुछ ने कुछ तो है तो अग परहावे हमको सोशल जस्टिस परहानी है जिनको गुरु गोवल करके बंच प्थॉट परना परना है वो परहे परहावे हमको अम्बिद्गर को परहाना है यह इसलिए कि हम नफरत के माहौल से अपने आपको अलग करना चाहते हैं क्या बोले मेरी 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 बाद सुनिए हमारे सिक्षक और पूर्ट देंगे हम हर अस्तर तक उनके उनको मदद करेंगे हमारे पास आएगा इस वह इस बात की जिम्मेवारी पूर्बग को गारंटी लेंगे हम सिक्षा नीती में जो आप सबस्वासवाल को उठा रहे हैं उस पर भी काम करेंगे हम आज भी बोले मैं आज भी बोला हूं परदेश परदेश के नेटिट के लोग आये थे हमने कहा कि आप कम से कम एक महिना मेरा बर्थ संचालिद कर दो यह ऐसा रोना नहीं दस लाइशन के लिए अभी हम लोगी समिक्षा बैठक में किया है हमने कहा कि भी या बर्थ संचालिद करा दो परदेश लगा दो जो ही टीचर है कम से कम परहावे तो इसकूल में जाकर गर पढ़ाता नहीं हो तो शिक्षकों पर करवावी करना परना परे तो शिक्षक और समानलों में क्या फरक है अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो सब्सक्राइब कर ले हमारे वीडियो को लाइक करे शेयर करे साथ हमारे वीडियो पर कमेंट करना बिलकुल न भूले झाल